इस वाले वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे method of work part transport तो इससे पहले हैं मैंने बहुत सारे वीडियों पढ़ा है तो अगर वीडियों को देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल पर चले जाएए और प्लीज मेरे चैनल को like, subscribe और share कर दिए तो सिधे topic पर आते है method of work part transport the transport mechanism of the automated floor line must not only move the partially completed work part or assemblies between adjacent stations, it must also orient and locate the part in the correct position for processing at each station, the general methods of transporting work piece or floor lines can be classified into the following three categories, basically अगर हम किसी भी work part हो गया या किसी assembly को दो adjacent stations के बीच में हम लोग जब पहुचाते हैं एक जगा से दूसरे जगा फ्लो करा करके ले जाते हैं तो इसमें जो हमारा object है या जो भी work part है उसको केवल ले जाना ही नहीं होता है बलकि उसको एक proper orientation में एक proper location पर उस part को रखना होता है ताकि correct position में हम लोग उस work part को रख सके और हर एक station पे जो processing है वो work piece का एक जगा से दूसरे जगा ले जाना फ्लो लाइस पर उसको हमों को ने तीन पार्ट बाटा है पहला continuous transfer दूसरा intermittent और synchronous transfer और तीसरा asynchronous और power and free transfer है पहला उसके बाद the most appropriate type of transport system for a given application depend on such factors following factors है जो पॉइंट वाज करके मैं लिखा हुआ है छे points में तो पहला पॉइंट इस में यह है the type of operation to be performed किस तरह का operation आपको perform करना है उस पर डिपेंड करेगा दूसरा the number of station on the line कितने number of stations line the weight and size of the work part whether manual station are included on the line production rate requirement balancing the various process time on the line कि तो यह different factors है जिस फर टास्पूर्ट सिस्टम कि डिपेंड करेगा आपका पहला continuous transfer आप हम लोग देखते हैं एक बार कि विद्ट अब टास्पार्ट पार्स और मूट कर दिलिशली एड कांस्टेंट स्वीड इसमें आपका जो वर्क पार्ट होगा एक वेस्टेशन से दूसरे स्टेशन दर कंस्ट कंटिनिवासली कंस्टेंट स्वीड पे मूव कराया जाएगा दिस इक वार्ग है तो मूब डिरिंप्रोसेसिंग अन आपट तो मेंटेन पावर बड़ पार्ट सम्झाने के जुरुट कराते हैं तक हम लोग मैंटें कर सकें एक एक एक्ज्यमपन और यूज और इन वेवेरीश-बॉट्लिंग ऑप्रेशन पैकेजिंग मैन्यवासम्प्रेशन लवाज इसम्धी शेहे नहा उनंहें ऑफ जन्गफ़ादी है, ए Easy विड़न को अवीन एन्मपरी न片् little वघ्भरेंप कर एंसेंग बॉडालू का थौट की पीधार हैं एंसे जाहिए आर टारीव फौनन 635-0 the problem the basically is 냐 क्या होता है कि अर्माल घ्री हम ही एक को ऐसा operation करना है बोलें का operation करना है ठीक है तो हम बीच-बीच में क्या करते हैं में हम मका सब्रव्क घुड़ा बहुत है हुनweise जैसे जैसे वर्क पार्ट एक पार्ट से दूसरे पर जा रहा है तो human की अगर assistance की जरूरत पड़ेगी तो थोड़ा बहुत हम लोग help ले सकते हैं तो यह थोड़ा सा सम्झाने कि इसमें कोशित की गई है continuous transfer system are relatively easy to design करना काफी ही होता है और इससे हम लोग बहुत हाई रेट प्रोडक्शन फाइंड आप करते हैं कि दूसरा intermittent और सिंट्रोर ट्रांसफर तो ऐसे जैसे इसका नाम है कि intermittent तो इसमें नाम से पता चल जा रहा है कि हमारा जो वर्क पार्ट है वो और producing motion के साथ एक जगह से छाड़ा पर टांसपोर्ट होगा हमारा वर्क भाव का एक डूसरे दूसरे जगह पर कैसे टांसपोर्ट होगा intermittent teaching means movement के साथ थाई कि है कि इसमें इस्टेशन फिक्षट होते हैं कि ऐफ सब्सक्राइब कर दो में को पहले वालें कर सकते थे मैं उसमें बताया था आपको थे station are fixed in position and the part are moved between station and then register at the proper location for processing all work parts are transported at the same time and for this reason the term synchronous transfer system is also used to describe the method of work part transport अर इसके बाद आता है ये synchronous और power and free transfer तो देखें ये synchronous और free and power transfer में क्या है इस system of transfer also refers to when a power and free system allow each other part to move the next station when processing at the current station has been completed each part moves independently of other part ये वाला पॉइंट ही जादी important है कि जीतना भी part होगा वो independently एक move कर सकता है एक दूसरे से independently हो सकता है कि आपका एक पार्ट में processing हो रही है ठीक है और लाइन पर उसी टाइम पर एक दूसरा पार्ट जो है एक जगह से दूसरे जगह पर transport हो रहा है तो ये बिलकुल independent है कि दोनों का motion एक पर आपका जो भी मतलब पार्ट से उनका motion बिलकुल independent होगा एक पर आपका processing हो रहा है जबकि दूसरा एक जगह से दूसरे जगह ट्रास्पोर्ट किया जा रहा है तो यह वाला पाइंट आप पढ़ सकते हैं इसको वीडियो को पॉस्ट करके आप असाने से नोट्स भी बना सकते हैं यह synchronous lines are often used when there are one or more manual operators a stations and cycle time variation would be problem on either the continuous or synchronous transport system a disadvantage of the power and free transfer that the cycle rate are generally slower than for the other time this cycle rate obviously किसी बात ही थोड़ी सी slow हो जाती है इस वाले में free transfer में इसको तभी हम लोग यूज करते हैं जब आपका एक या एक से अधिक manually operated station क्या हो सकता हो और cycle time variations में आपको problem हो तो हम लोग इसको यूज कर सकते हैं पावर में प्री टांसफ़र को आप अगले वाले वीडियों महों लोग देखेंगे ट्राजफर मेकेनिजम थैंक्यू